हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपको डिपिट ब्रांड के बारे में बताऊंगी। बहुत ही वास्ट रेंज है इनके पास सॉसेस की और ओरिजिनल ओरिएंटल सॉसेस इनके होते हैं। I always use their products और बेस्ट सॉसेस इनके होते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त वैरायटी होती है, आपके खानों को एक नेक्स्ट लेवल देते हैं और बहुत ही रीज़नेबल प्राइजेज़ इनके होते हैं। तो देखिएगा, Dipit chilli sauce, oyster sauce, Dipit soy sauce, Dipit pizza sauce, classic mayo and tomato ketchup. अभी जो है मैं फिल वक्त ये यूज़ कर रही थी, तो मैंने सोचा कि अपने व्यूअर्स को जो है डिपिट ब्रांड के बारे में बताया जाए कि इनका फ्लेवर बहुत ही ज़बरदस्त और यूनिक होता है और बहुत ही सेटिस्फाइड हमारी डिशेस बनती हैं। और मैं ख़ुद भी यही चीज़ें यूज़ करती हूँ, इनकी प्रोडक्ट्स यूज़ करती हूँ, तो मैंने सोचा कि आपको भी बताया जाए। और ये और ये कहते हैं कि one sauce to satisfy all your taste buds, तो ये बात बिल्कुल ठीक है कि डिपिट की जो रेंज है वो बहुत ही ज़बरदस्त है। आप भी जाइए, परचेज़ कीजिए, इनकी प्रोडक्ट्स बहुत रीज़नेबल हैं और आपकी डिशेस को जो है एक नया फ्लेवर देती हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to my YouTube channel cook with Sadia Amin. आज हम अपने किचन में बनाने जा रहे हैं रोज़ बास्केट। रोज़ बास्केट तो उसके लिए मैंने इंग्रेडिएंट्स लिए हैं। सबसे पहले हम लेंगे मैदा all purpose flour half K G, milk powder two tablespoon, salt half teaspoon, sugar one tablespoon, oil one tablespoon, instant yeast मैंने लिया है one tablespoon, you can use sachet, one sachet, one egg and जो है थोड़ा सा मैंने वार्म वाटर लिया है जितना हमें नीड हो। देखिए जी, अब अब सबसे पहले जो है हम इसकी डो रेडी करेंगे। तो ऑल पर्पस फ्लोर यानी मैदे के अंदर मैं जो है वो ड्राई इंग्रेडिएंट्स जो है वो मिक्स कर रही हूँ। मिल्क पाउडर, सॉल्ट, शुगर और यीस्ट। ये इंस्ट जो है वो ड्राई इंग्रेडिएंट्स मैंने डाल के अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी। Then मैं ऑयल ऐड कर रही हूँ एंड एग अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। अब हम गर्म पानी का इस्तेमाल करेंगे, वार्म वाटर, और थोड़ा थोड़ा जो डाल के जो अच्छे से इसको गूंद लेंगे। बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है, सॉफ्ट सॉफ्ट हाथों से जो है इसको हम गूंद लेंगे, अच्छे से नीड करेंगे। अब देखें अच्छे से नीड हो चुकी है हमारी डो। वन टीस्पून हल्का सा जो है वो ऑयल इसको हम दोनों तरफ से लगा देंगे, हर तरफ से लगा देंगे और इसको जो है अच्छे से ऑयली कर देंगे बर्तन में।
अच्छा, इसके बाद मैंने डो को जो है वो कवर करके रख दिया था दो घंटे के लिए। आप ये देखिएगा कि मेरी डो जो है वो बहुत ही अच्छे से राइज़ हो चुकी है। अब मैं इसको अनकवर करूँगी, डो को जो है वो चेक करूँगी। देखिए मैं पंच कर रही हूँ ताकि एयर बबल्स जो हैं वो इसके अंदर ना रहें और मैं डो को जो है बाहर निकाल दूँगी और इसको अच्छे से फोल्ड करूँगी। डो को जो है वो रेस्ट देना ज़रूरी होता है, तो दो घंटे के लिए मैंने छोड़ दिया था तो राइस जो है बहुत ही अच्छे से राइस हो गया हमारा आटा। अच्छा जी, अब मैं इसको जो है वो तकरीबन सिक्सटीन स्मॉल पार्ट्स में जो है वो कट कर दूँगी। तकरीबन सिक्सटीन स्मॉल पार्ट्स में हम कट कर देंगे और जो है वो पतली पतली जो है हम इसके स्ट्रिप्स बना लेंगे। देखें मैंने इनके छोटे छोटे बॉल्स बना लिए और इन बॉल से जो है हम पतली पतली स्ट्रिप्स को रेडी कर रहे हैं। इसी से हमारी बास्केट की जो है वो बेस रेडी होगी। कंप्लीट बास्केट हम इसी से बनाएंगे और बहुत ही ज़बरदस्त और ख़ूबसूरत बनती है। ये देखिएगा, एक मैंने इस तरीके का बर्तन लिया है और इस बर्तन को मैंने फॉइल पेपर से जो है वो कवर अप कवर अप कर दिया है। सारी जो है मैंने काफ़ी सारी स्ट्रिप्स को रेडी कर लिया है। बर्तन को मैं फॉइल पेपर से कवर अप कर रही हूँ। और अब हम इन स्ट्रिप्स को यूज़ करके जो है वो बास्केट की बेस को रेडी करेंगे। ये देखिएगा, इस तरीके से आमने सामने चार पाँच जो है पाँच से छः तकरीबन जो है हम स्ट्रिप्स को जो है ज्वाइन करेंगे। ऑपोजिट साइड से हम रखेंगे और बीच में से जो है हम इसको प्रेस करेंगे ताकि ये अच्छे से जो है वो चिपक जाए, स्टिक हो जाए। इस तरीके से फिंगर टिप से जो है उसको थोड़ा थोड़ा हल्के हाथों से प्रेस भी करते जाएंगे ताकि वो हटे नहीं अपनी जगह से, अच्छे से सेट हो जाए। देखें जी, ये बिल्कुल अच्छे से सेट हो गई हैं। अब हम स्टार्ट करेंगे इस तरीके से। एक हमने एक और स्ट्रिप ली है और इसको एक स्ट्रिप के साथ हमने इसको स्टिक किया, then एक ऊपर से एक नीचे से ऑपोजिट तरीके से हम जो है इसको फिल करेंगे स्ट्रिप से। एक ऊपर से लिया, एक नीचे से लिया, एक ऊपर से लिया, फिर नीचे से लिया, फिर एक ऊपर से लिया, फिर एक नीचे से लिया। इस तरीके से हम स्ट्रिप्स को घुमाते रहेंगे और बेस को रेडी करते रहेंगे। ये देखिएगा, जब ये हमारा स्ट्रिप का काम यहाँ पर ख़त्म हो गया तो हमने एक राउंड कंप्लीट हो गया, तो स्ट्रिप को हमने यहाँ तोड़ दिया और उसको दूसरी स्ट्रिप के साथ जॉइन कर दिया, स्टिक कर दिया और थोड़ा सा करीब करीब कर लेंगे ताकि अच्छे से वो रेडी हो, अच्छा लुक भी आए। ये देखिएगा, थोड़ा सा डिस्टेंस देके हम बिल्कुल इसी तरीके से एक और राउंड लेंगे और ऐसे एक ऊपर से एक नीचे से अप डाउन अप डाउन जो है हम करते रहेंगे इस स्ट्रिप को। एक ऊपर से एक नीचे से, फिर एक ऊपर से एक नीचे से, इस तरीके से हम अप डाउन करेंगे और स्ट्रिप्स घुमाते रहेंगे और सर्कल कंप्लीट करेंगे और अच्छी सी बेस को रेडी कर लेंगे।
ये देखिएगा, इसको साथ ज्वाइन कर देंगे। जब हमारा सर्कल कंप्लीट हो गया तो हमने दूसरी स्ट्रिप के साथ इसको ज्वाइन कर दिया। इस तरीके से हम ये सर्कल्स कंप्लीट कर देंगे। ये देखिएगा लास्ट जो है एज का जो है मैं कंप्लीट कर रही हूँ राउंड। थोड़ा थोड़ा हाथों से हल्का हल्का प्रेस भी बर्तन के साथ करते जाएंगे ताकि वो अपनी पोजीशन पर कायम रहें, हिले नहीं। अगर आपको जो है स्ट्रिप कम पड़ती है तो आप जॉइन भी कर लें। देखिए जिस तरीके से मैंने जॉइन किया, आप देखें कंप्लीट हो गया। साइडों से जो एडजेस है, जो स्ट्रिप्स एक्स्ट्रा थी उनको आप जो है हटा दें, काट लें, साफ़ कर लें इसको और इसको हल्का सा प्रेस कर दें तो वो शेप में आ जाए। अब ये देखिएगा एग योक जो है वो मैं लगा रही हूँ इसके ऊपर, इस बेस के ऊपर एग योक लगा देंगे, इससे बहुत ही खूबसूरत गोल्डन कलर आ जाता है। अवन मैंने प्री हीट करने रख दिया है। अच्छा ये देखिए इन स्ट्रिप से जो है मैं हैंडल रेडी करूँगी लाइक अ ब्रेड, जैसे हम ब्रेड बनाते हैं अपनी। तो बिल्कुल ये तीन स्ट्रिप्स मैंने ली हैं, लंबी लंबी इनको कर लिया था मैंने और इन तीन स्ट्रिप्स को यूज़ करके मैं खूबसूरत सी ब्रेड रेडी करूँगी। उससे हम अपनी बास्केट का हैंडल बनाएंगे। और ये बड़ा ही खूबसूरत लगता है। अवन प्री हीट कर चुकी हूँ, तकरीबन 180 डिग्री सेंटीग्रेड पर मैं बेक करूँगी। ये देखिएगा मैंने इस तरीके से एक ढक्कन ले लिया है पतीले का, इसको भी फॉइल पेपर से कवर अप कर लिया है और इस अपनी ब्रेड को जो है मैंने इसको भी एग योक लगा दिया है और अब मैं इसको इस तरीके से थोड़ा सा खड़ा कर दूँगी ताकि जो हैंडल है वो थोड़ा सा खड़े हुई पोजीशन पर आ जाए। तीनों चीज़ों को मैंने दो ब्रेड इस तरह बनाए ताकि एक एज पर भी आ जाए, एक हमारा हैंडल हो जाए। और अब मैंने देखिएगा बेक करने रख दिया था। अब मैं तकरीबन thirty to thirty five minutes bake कर बेक कर लिया मैंने। और आप ये देखिएगा फॉइल पेपर से मैंने जो है निकाल दिया। बड़ी खूबसूरत सी बेस रेडी हो गई है। टूथपिक के थ्रू जो है आ, मैंने स्मॉल सी जो स्मॉल साइज़ की टूथपिक्स आती हैं, स्मॉल टूथपिक के थ्रू मैंने हैंडल को ज्वाइन कर लिया, साइडों के एजेस से मैंने ब्रेड को ज्वाइन कर लिया। आप ये देखिएगा इस कदर खूबसूरत बास्केट है। आप अपनी दावतों में इसको बनाइए प्रेजेंटेशन के लिए, बहुत ही खूबसूरत लगती है। अंदर जो है मैं रोज़ेस बंस फिल करूँगी उस।